Welcome दोस्तों, kanoon ka gyan with sk YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपसे लॉ शेयर नहीं करूंगा, आज मैं आपको बताऊंगा अपना कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का एक्सपीरियंस कि क्या मेरे साथ प्रॉब्लम आई और क्या मुझे डॉक्टर ने सजेशंस दिए और क्या इसमें करना चाहिए और किन लोगों को लगवानी चाहिए और किन्हें नहीं लगवानी चाहिए। एज़ पर the doctor, जो डॉक्टर ने मुझे बताया वो आज मैं आपसे इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों लास्ट में इस वीडियो में मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगा जो कि न्यूड वीडियो कॉल से रिलेटेड है। इसके जो है काफ़ी ब्लैकमेल किए जा रहे हैं, तो लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एक जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनके साथ में क्या घटना घटी है। तो चलिए दोस्तों पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इंडिया में अट्ठारह से चवालीस साल के बीच के एज ग्रुप के जो पर्सनस हैं उनकी वैक्सीनेशन चालू हो गई। दोस्तों मैंने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था वैक्सीनेशन के लिए। सुप्रीम कोर्ट में जो है वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जा रही थी सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से, तो मैंने अपना वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाया था। अट्ठारह तारीख की मुझे डेट मिली थी जहाँ पर जाकर मैंने अपना वैक्सीनेशन करवाया था। ये है उसकी स्लिप जो मुझे वहाँ से वैक्सीनेशन के बारे में दी गई है। आपको दिख रहा होगा इसमें अट्ठारह तारीख की है ये स्लिप जो है। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले तो वैक्सीनेशन का मैं वहाँ का आपका बताता हूँ सुप्रीम कोर्ट का क्या तरीका रहा, कोई प्रॉब्लम आई या नहीं आई। दोस्तों सबसे पहले तो एक बात मैं आपको बताऊं, सुप्रीम कोर्ट में जो वैक्सीनेशन लगाई गई वो बेहद ही बेहद अच्छे तरीके से लगाई गई। जो एंटरटेन किया गया था वहाँ पर एडवोकेट्स को या उनकी फैमिली मेम्बर्स को, उन्हें बेहद अच्छे तरीके से एंटरटेन किया गया था। बाकायदा पानी की सुविधा वहाँ पर थी और तो और एम्बुलेंस की भी सुविधा वहाँ पर वैक्सीनेशन कैंप के बाहर रखी गई थी। एम्बुलेंस भी खड़ी हुई थी अगर किसी के साथ में कैजुअलिटी होती है तब। अब दोस्तों बात करते हैं वैक्सीनेशन जब शुरू हुआ, जब मैं अंदर गया क्या हुआ। दोस्तों सबसे पहले तो एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जो वैक्सीनेशन के बारे में ये झूठ बोले जा रहे हैं, अफवाह फैलाई जा रही हैं कि जो वैक्सीनेशन है उससे वैक्सीन लगवाते ही चक्कर आते हैं और किसी की तबीयत बिगड़ जाती है और वैक्सीन जो है इस तरीके की है और covishield या covaxin असरदार नहीं है या फिर sputnik असरदार है। दोस्तों पूरी तरह से जो ये अफवाहें हैं ये बिल्कुल गलत हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, जब मेरे वैक्सीन लगी, covishield मेरे इसमें लगाई गई है, तो covishield जब जिस टाइम मेरे लगी तो मुझे बिल्कुल भी कोई भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई कि मुझे चक्कर आया हो या फिर कोई मेरे साथ दिक्कत हुई हो। लेकिन उन्होंने हाँ मुझे पंद्रह से बीस पंद्रह मिनट से आधा घंटा ऑब्जर्वेशन रूम में बिठाए रखा। ऑब्जर्वेशन रूम में भी में भी मैं बैठा रहा और तब भी मुझे वहाँ पर कोई ऐसी प्रॉब्लम महसूस नहीं हुई। लेकिन हाँ, इसमें एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप वैक्सीन लगवाने जाएं तो आप खाली पेट मत जाइएगा, खाना वाना खाकर अपनी अच्छी से डाइट लेकर तब जाइएगा वैक्सीनेशन करवाने के लिए। तो वहाँ पर जो डॉक्टर्स थे उन्होंने मुझे बताया कि अगर आपने खाना वाना नहीं खाया है और आप वैक्सीन लगवा रहे हैं तब ये थोड़ा सा दिक्कत दे सकती है, तो इसलिए खाना वाना खाकर आप लोग वैक्सीनेशन करवाएं। एक तो टिप ये है।
दूसरी चीज़ ये कि दोस्तों जो ये अफवाह है कि covishield या covaxin जो इंडिया में मैन्युफैक्चरर हैं मैन्युफैक्चर्ड हुई हैं वो बेकार हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। कल मुझे वैक्सीन लगी, आज मुझे चौबीस घंटे से ज़्यादा हो गया है वैक्सीन लगे हुए। और हाँ, इतना ज़रूर है कि मुझे हल्का सा फीवर रात में आया था और बॉडी पेन मुझे ज़्यादा हो रहा है। जो मेरी बॉडी है वो काफ़ी ज़्यादा दर्द कर रही है, लेग्स में और कमर में पेन हो रहा है। लेकिन जो वैक्सीन है हमारी कंट्री की भी covishield जो है असरदार है दोस्तों, अच्छे से काम कर रही है, ऐसी कोई इससे कैजुअल्टी नहीं हो रही है। पच्चीस से तीस लोगों ने मेरे से पहले वहाँ पर वैक्सीन लगवाई थी, covishield ही सबके लगी थी। कोई भी ऐसा केस नहीं आया जिसमें ये दिखा हो कि किसी को कैजुअल्टी हुई या फिर किसी को रिएक्शन हुआ हो। ये तो दोस्तों रेयरेस्ट रेयर केस में मान लीजिए लाखों या लाखों में या करोड़ों में एक आदमी को रिएक्शन हो गया, तो ऐसा नहीं है कि covishield रिएक्शन करेगी आपको या covaxin करेगी, sputnik नहीं करेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो इसलिए जो वैक्सीन आपको अभी अवेलेबल है आप वो जाकर लगवाइए, क्योंकि दोस्तों वैक्सीन अगर आप लगवा लेंगे तो आप खुद तो सेफ हो ही जाएंगे और आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी सेफ हो जाएंगे। क्योंकि अगर मान लीजिए आप पॉजिटिव हो जाते हैं, वैक्सीन नहीं लगवाते हैं और आप इंतज़ार में बैठ जाते हैं sputnik के कि मैं sputnik ही लगवाऊंगा, तो ऐसे केस में आप खुद तो जाएंगे ही जाएंगे, अपने फैमिली मेम्बर्स को भी लेकर जाएंगे। तो इसलिए वैक्सीन जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, चाहे वो covaxin हो, covishield हो, चाहे वो sputnik हो, आप लगवाइए। लेकिन ऐसा नहीं है कि हमारी जो कंट्री की वैक्सीन है वो बेकार है। ये बिल्कुल झूठी अफवाहें हैं कि उससे चक्कर आ जाते हैं लगवाने से या फिर हार्ट में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है। मैंने भी पच्चीस तीस आदमियों को अपने पहले देखा, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं आई। तो बस एक टिप ये थी कि आप खाना वाना खाकर वैक्सीन लगवाएं। और दूसरी चीज़, मैंने एक चीज़ कंफर्म और की फ्रेंड्स की जो मेरी मदर हैं उन्हें पैरासीटामोल और टेट्रासाइक्लिन और जो पेन किलर्स हैं वो रिएक्शन करते हैं। तो ऐसे केस में उन्होंने मुझसे कहा कि अगर उन्हें ऐसे जो दवाएं हैं जैसे पैरासीटामोल वगैरह हुई, किसी किसी को ही रिएक्शन करता है, तो ऐसे केस में वैक्सीन थोड़ा अवॉइड करें, क्योंकि गवर्नमेंट की भी गाइडलाइंस हैं कि या तो कोई ब्रेस्ट फीडिंग कराती है लेडी, उसे अभी वैक्सीन नहीं लगाई जा रही है, और जो रिएक्शन करती हैं जिन्हें ज़्यादातर दवाइयाँ, उन्हें नहीं लगाई जा रही है। तो दोस्तों मेरा कहना तो सिर्फ यही है कि वैक्सीन जो गवर्नमेंट हमें प्रोवाइड कर रही है आप वो लगवाइए। अगर covishield आपको मिल रही है तो covishield ही आप लगवाइए, sputnik के चक्कर में मत पड़िए कि मैं दो महीने बाद sputnik लगवाऊंगा। वैक्सीन हमारी कंट्री की भी असरदार है। हाँ, लेकिन दोस्तों आपको वैक्सीन लगवाने के बाद में थोड़ा सा फीवर और बॉडी पेन ज़रूर होगा, लेकिन इतनी बड़ी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ज़्यादातर वैक्सीन अगर कोई भी लगवाता है तो ये जो नॉर्मल सी दिक्कत है, फीवर होना, ये सब तो नॉर्मल आम चीज़ें हैं, आती आती हैं। तो इसलिए अफवाहों में मत पड़िए, वैक्सीन लगवाने ज़रूर जाइए अगर आपको कोई चीज़ रिएक्शन नहीं करती है। बिल्कुल कारगर वैक्सीन है जो हमारी कंट्री की है, covishield या covaxin भी, तो इसलिए अफवाहों से दूर रहिए। और अगर आपको वैक्सीन अवेलेबल हो रही है तो वैक्सीन ज़रूर लगवाइए, किसी के चक्कर में बिल्कुल मत आइए।
अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ, ये तो बात रही वैक्सीन की। अब मेरे पास में येस्टरडे नाइट यानी कि कल रात मेरे एक सब्सक्राइबर की कॉल आई थी राजस्थान से, जिन्होंने मुझे बताया कि उनके साथ में एक ब्लैकमेलिंग हो रही है। व्हाट्सएप वगैरह से वीडियो कॉल वगैरह आती हैं या फिर उन्होंने कोई और वीडियो कॉल का जो सोशल मीडिया का अदर ज़रिया था वो बताया था, मुझे याद नहीं है, टेलर या कुछ ऐसी उसका नेम था कि उससे मुझे कॉल आई वीडियो कॉल, और मेरा स्क्रीनशॉट उन्होंने रिकॉर्ड कर कर मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर कर अब मुझे वो लोग ब्लैकमेल कर रहे हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर मैंने वैसे एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है और वो वीडियो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मुझे दे रही है। अब तक उस पर कुछ ही दिनों में पाँच सौ से सात सौ व्यूज़ आ चुके हैं। तो वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। और मैंने उन्हें भी समझाया, सब्सक्राइबर जो थे हमारे, कि अगर आपसे कोई पैसे की मांग कर रहा है और आपका अगर उन्होंने रिकॉर्डिंग कर भी ली है तो ऐसे केस में आप पुलिस के पास जाइए, कंप्लेंट दर्ज कराइए, डरिए बिल्कुल मत और एक भी पैसा ऐसे केस में बिल्कुल भी मत दीजिए इन फ्रॉड्स को जो ये स्कैम कर रहे हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए आपने पैसा दे भी दिया तो इसकी क्या गारंटी है ये लोग जो हैं फिर आपको दोबारा तंग नहीं करेंगे। मान लीजिए पैसा आपने दे दिया और ये कहते हैं हमने वीडियो डिलीट कर दी है, तो इसकी तो कोई गारंटी नहीं है कि वो वीडियो डिलीट कर देंगे या नहीं कर देंगे। तो इसलिए इन स्कैमर्स के खिलाफ आप पुलिस में कंप्लेंट कीजिए, चुप मत बैठिए। क्योंकि बहुत से लोग इसलिए चुप बैठ जाते हैं कि वो पुलिस जो है डराएगी, धमकाएगी, बदतमीजी करेगी कि तुम ऐसे उल्टे सीधे काम करते ही क्यों हो। अगर आप खुद पुलिस स्टेशन नहीं जा सकते हैं तो जो आप अपनी कंप्लेंट है वो थ्रू आप उन्हें स्पीड पोस्ट वगैरह से, मेल वगैरह से भेज दीजिए, सीनियर ऑफिसर्स को भेज दीजिए, क्योंकि आगे जाकर आपके पास में एक एविडेंस रह जाएगा। इसके ऊपर मैंने जो डिटेल्ड वीडियो बनाई है वो मैं आई बटन में जो है डाल दूंगा, आप आई बटन में जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था मेरा कोविड वैक्सीनेशन का एक्सपीरियंस। वैक्सीन से बिल्कुल मत भागिए, बिल्कुल मत डरिए। हमारी जो वैक्सीन है हमारी कंट्री की बहुत कारगर है दोस्तों। वैक्सीन आप लगवाइए अगर आपको वैक्सीन अवेलेबल हो रही है तो। तो नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आपको लॉ के टॉपिक पर ज़रूर मिलेगी। ये तो एक्सपीरियंस था जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता था अपना वैक्सीनेशन से रिलेटेड। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों, क्योंकि बहुत जल्दी आपको लॉ से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर मिल जाएगी। Thank you.